और कोरोना से हर रोज आपको बताते चले कि हजारों लोग जान गंवा रहे हैं, परिवार के परिवार इस महामारी से अपने परिजनों को खो रहे हैं और अब तक लाखों परिवारों ने अपने को खो दिया है। वहीं ITBP के कांस्टेबल मुजम्मल हक के हक ने कोरोना से जान गंवाने वालों को संगीतमय श्रद्धांजलि दी है। वहीं केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल कोरोना की वजह से 300 ज़्यादा जवानों को खो चुका है। झांसी जिले के मौरानीपुर थाना क्षेत्र से एक दर्दनाक खबर सामने आई है, जहां पर एक युवक ने पहले अपने दो मासूम बच्चों का सिर ईंट से कुचल दिया और फिर कुएं में फेंक दिया। इसके बाद शख्स ने अपना गला रेत लिया और कुएं में कूद गया, जहां पर उसकी मौत हो गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और तीनों शवों को कुएँ से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और इस घटना के बाद से इलाके में दहशत का माहौल है। पुलिस का कहना है कि शख्स शराब पीने का आदी था। शनिवार की दोपहर पत्नी से कहासुनी हो गई और अपने दोनों बच्चों को बाजार में कपड़े दिलाने के लिए ले जा रहा था। वह आपको बता दें कि जब वह शाम तक नहीं लौटा तो घर वालों ने खोजबीन की, लेकिन देर रात तक कहीं कोई भी पता नहीं चल सका। इस दौरान सुबह कुछ लोगों ने मंदिर पर बने कुएँ के अंदर देखा तो तीनों के शव दिखाई दिए। तुरंत ही इसकी सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंचकर पुलिस ने शवों को बाहर निकाला और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और अब पुलिस पूरे मामले की जाँच में जुट गई है। और कोरोना की दवाइयों की कालाबाजारी के बाद अब ब्लैक फंगस संक्रमण के इन्फेक्शन की भी कालाबाजारी की जो दवाइयाँ हैं उसकी भी कालाबाजारी की जा रही है। दिल्ली से सटे नोएडा में ब्लैक फंगस के इंजेक्शन की कालाबाजारी का मामला सामने आया है। पुलिस ने इस मामले में दो आरोपियों को धर दबोचा है। साथ ही उनके पास से ब्लैक फंगस के इंजेक्शन की दो शीशियां बरामद की हैं। बताया जा रहा है कि पकड़े गए आरोपी में से एक आरोपी एस फार्मेसी का सुपरवाइजर है और अपर पुलिस उपायुक्त रणविजय सिंह ने बताया है कि थाना सेक्टर अंठावन पुलिस ने प्राप्त सूचना के आधार पर बुलंदशहर निवासी अनुराग कुमार और सेक्टर 122 निवासी अंकित भट्ट को गिरफ्तार किया है। अधिकारी का कहना है कि आरोपियों ने पूछताछ में बताया है कि वे ब्लैक फंगस और कोविड 19 के उपचार में काम में आने वाले इंजेक्शन रेमडेसिविर और एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन ब्लैक करते थे।